तो आप सभी लोगों को मेरे YouTube channel smart bijli bala में स्वागत है। आज एक सबसे बेस्ट जो होता है वो बताने जा रहा हूं आप लोगों को, जो कि घरों में हर जगह अपने आजकल बिजली हर घर में है और उस बिजली का शौक से हर एक बंदा डरता है, चाहे क्यों ना वो बिजली वाला हो मेरे मेरी तरह या कोई दूसरा अपना नॉर्मल भाई हो, आम आदमी हो, डर सबको लगता है। लेकिन कुछ ट्रिक्स हैं जिसकी मदद मदद से आप आपको पता होना होना चाहिए कि हमें किस जगह पे करंट लग जाएगा और किस जगह से नहीं लगेगा। जैसे कि हम किस पोजीशन में रहेंगे तब करंट मारेगा, किस पोजीशन पे रहेंगे तो करंट नहीं मारेगा। तो आज फुल डिटेल में आपको मैं बताऊंगा। तो इसमें हमारी मदद करने वाले हमारे फोरमैन जी हैं। तो दोस्तों हम हमारा हमें और मेरे फोरमैन जी आज आपको बताएंगे कि किस पोजीशन में हमें करंट लगेगा, किस पोजीशन में नहीं करंट लगेगा। तो बिना देरी किए हुए हम स्टार्ट करते हैं। आप कुछ बताना चाहोगे? नहीं, चलो रेडी करते हैं। तो हमारे पास क्या है कि हमारे पास एक बल्ब है सौ वाट का, और ये हमारे पास एक हमने टॉप ले रखा है जिसकी वायर है, जिसमें न्यूट्रल फेस चेक कराने के लिए आपको लिया है, और एक बॉक्स है जिसके अंदर हमारे 220 वोल्ट सप्लाई है। अब सप्लाई चेक करा दूं आपको। ये देखो मैंने सप्लाई ऑन कर दी है और इसमें हमारे फेस आ गया होगा। जब मैं इसको टच करूंगा देखो ये ग्लो करने लगा है बल्ब। अब इसको ये टेस्टर का काम होता है ना, देखो 220 वोल्ट बता देगा ये। ये लास्ट में जो लास्ट में जो बता रहा है 220 वो फाइनल है। ये 220 वोल्ट इसके अंदर आ रही है। अब मैं इसको ऑफ करता हूँ। चलो तो दोस्तों अब मैं क्या करता हूँ, इसमें सप्लाई ऑन करता हूँ। अब क्या हमारी जो रेड वायर है इसके अंदर फेस आ चुका है। ये देखो फेस हमारा यहाँ आ चुका है, देखो ग्लो कर गया। अब क्या है, अब ये हमारे पास एक बल्ब लगा हुआ है जो सौ वाट का बल्ब है। आपको क्या करना है कि ये नहीं है कि आपका ये आपने एक वायर आपने काट दी, जैसे कि आप ये जुड़ा हुआ है, जैसे कि ये जुड़ा हुआ है, इस टाइम सप्लाई आ रही है। आपने क्या किया कि न्यूट्रल वाली वायर तो आपके पास यह टेस्टर नहीं है उस टाइम, और आपने क्या किया कि न्यूट्रल वाली वायर को हटा दिया है। जब न्यूट्रल वाली वायर हटा दी है, आपको तो पता नहीं है क्योंकि आपके पास टेस्टर नहीं होगा उस टाइम, तो आपको पता नहीं किसमें फेस आ रहा है किसमें नहीं आ रहा है। तो आपने आप सोच रहे होंगे कि हमने एक बार काट दिया और हमें करंट नहीं लगेगा, <clears throat> या आपने सोचा कि न्यूट्रल वाली वायर काट दी, हमें इधर फेस लगा हुआ है इस वाली वायर में और इसमें करंट नहीं आ रहा होगा, लेकिन ऐसा होता है कि इसमें करंट आ रहा है। देखो इसमें करंट आ रहा होगा इस टाइम, इसमें देखो इसमें फुल पूरा करंट आ रहा है, ठीक है, इसमें पूरा करंट आ रहा है। अब क्या होता है, <clears throat> अब इसमें पूरा 220, अब जिसमें रिटर्न क्यों आ रहा है, ये जैसे हमारा फेस गया इसके अंदर, और जिसके अंदर ये फिला बल्ब के अंदर क्या होता है, ये फिलामेंट लगा होता है, और फिलामेंट से होते हुए रिवर्स में ये करंट आता है। और जब भी हम इसको टच कर लेंगे फिर इसमें करंट नहीं आएगा। जब हम न्यूट्रल वायर अपने इसमें टच कर लेंगे उसके बाद करंट नहीं आएगा। तो कभी भी ऐसा है कि आप ये गलती ना करें कि हमारी एक वायर जुड़ी हुई है दूसरी वायर को चेक बिना चेक करे हुए उसको टच ना करें। तो दोस्तों अब मैं बताता हूँ कि करंट कब हमें लगता है और कब नहीं लगता है। अब देखो ये क्या है, अब मैं इसको सप्लाई इसमें ऑन है, अब इसको मैं दोनों वायर जोड़ देता हूँ, ये वायर जोड़ दी। अब हमारी जो रेड वायर है उसमें फेस आ रहा है और इसमें न्यूट्रल आ रहा है। तो कभी भी आप जब भी आपको करंट कब नहीं मारेगा, जैसे कि अब मैंने ये है हमारे पास यहाँ पे देखा ना, <clears throat> ये ये हमारा बोर्ड है, मैं इस पे खड़ा हूँ इस टाइम और मैंने शूज भी पहन रखे हैं, मेरे शूज भी अच्छे हैं, जूते मेरे जो हैं वो अच्छी क्वालिटी के हैं और इसका सॉल भी बहुत अच्छा है। आपको ये निश्चित करना पड़ेगा, यदि आपके पास नीचे बोर्ड नहीं है कि आपको निश्चित करना होगा कि हमारा जो जूते आपने पहन रखे हैं वो उसका सॉल एकदम अच्छा क्वालिटी का होना चाहिए, उसमें कोई भी लीकेज नहीं होनी चाहिए। <clears throat> अब मैं क्या करूंगा, देखो इसमें जब फेस आ रही है, फेस आ रहा है, देखो इसमें फेस आ रहा है, ये फेस आ रहा है। अब मैं इसको पकड़ लूंगा तो मुझे कोई करंट नहीं आएगा। ये देखो करंट ग्लो हो गया मेरे अंदर, मेरे हाथ के अंदर करंट करंट ग्लो हो रहा है ये। तो इस बल्ब को क्या करता हूं मैं थोड़ा ढक देता हूं क्योंकि इससे दिखाई नहीं दे रहा है सही तरह, हमारा टेस्टर ग्लो नहीं कर रहा है। तो हमने क्या, ये हमारा फेस है, इसको पकड़ लेता हूं मैं, आपको फिर दिखाता हूं मैं। ये देखो इसमें पूरी सप्लाई आ रही है और यहाँ टच करूंगा तो ये वोल्टेज भी बता देगा आपका। देखो 220 वोल्टेज आ रहा है इसके अंदर, ठीक है जी। और <clears throat> अब मैं इसको पकड़ लेता हूं, देखो बल्ब ग्लो हो रहा है। अब मैं इस वायर को पकड़ लूं या फिर इस वायर को पकड़ लूं, मुझे करंट नहीं लगेगा, ठीक है जी। अब करंट क्यों नहीं लग रहा है, क्योंकि मैं एक एक वायर पकड़ रहा हूं। इन दो, कभी भी ये गलती ना करें कि दोनों वायर ना किसी के, चाहे आप किसी पोजीशन पे खड़े हो, चाहे आप टेबल पे खड़े हो या जूते अच्छे हों, कभी भी किसी भी पोजीशन में आपको दोनों वायर नहीं पकड़नी है। ये चीज ध्यान रखना है, आपको दोनों वायर नहीं पकड़नी कभी भी किसी पोजीशन में। और फिर क्या है, और दूसरी चीज बताता हूं मैं, <clears throat> जैसे कि अब मैंने क्या है, ये हमारा फेस है जो स्टार्टिंग मैंने आपको बताया था। अब क्या हुआ है कि यहाँ पे रिवर्स होके करंट आ रहा है, ये देखो मैं ऊपर टच करूंगा, ये देखो करंट आ रहा है, ठीक है जी। अब इसमें करंट आ रहा है, अब मैं इसको पकड़ लूंगा तो करंट नहीं मारेगा, लेकिन मैं इसको और इसको न्यूट्रल को साथ में पकड़ूंगा तो करंट लग जाएगा, मुझे तगड़ा शॉर्ट लग रहा लग जाएगा। और ठीक।
तो इस तरह हमें करंट नहीं मारेगा। लेकिन इसको साथ साथ पकड़ लेंगे तो हमें शॉक मार देगा। आप जूते पहन रखे हो या टेबल पे हो, किसी भी पोजीशन में हो, आपको ये करंट मार देगा। लेकिन जब भी आप इसको इस पोजीशन में टच कर लेंगे, अब ये ध्यान रखें कि दूसरे में टच ना हो आपका हाथ। अब जैसे मैंने ये इसको टच कर लिया, अब मैं इसको पकड़ लूँगा तो करंट नहीं मारेगा, लेकिन इसको अलग करते ही मेरे ये टच हो गया तो बहुत तगड़ा शॉट हमें मार देगा। दोस्तों आप लोगों ने देखा होगा कि बहुत सारे पक्षी हैं और वायर पे आके हमारे ग्यारह हज़ार वोल्टेज है, बड़ी बड़ी वोल्टेज जो आती है हमारी हाई वोल्टेज जो वायरें होती हैं उनके ऊपर नंगी वायरें हैं उनके ऊपर आके बैठ जाते हैं। वो उन्हें Current Kyo Nahi LAGTA? क्योंकि उन्हें वो हवा में है, उन्हें अर्थिंग कहीं से मिल नहीं रही है, हवा में रहते हैं, इस वजह से उनको करंट नहीं लगता है। और करंट लगने का कारण यही है कि हमें जब अर्थ, हमें ज़मीन की अर्थ मिलेगी, कहीं से भी अर्थ मिल जाएगी, अर्थ मिलने के भी हमें करंट शॉक लगता है तगड़ा। तो हमेशा ध्यान रखें कि हमें जब भी हम अपना बिजली का काम करते हैं तो हमें ये सुनिश्चित करना होगा कि हमें अर्थ कहीं से ना मिले, कहीं से भी टच नहीं होना चाहिए, ठीक है जी। तो दोस्तों सब हमें क्या करना होता है, जब भी हमारे घर में कोई भी इलेक्ट्रिक कर्म काम करता है, हमारा भाई कर रहा हो या हम हम अपने घर में खुद कर रहे हो काम, तो सबसे पहले हमारा और हमारे या, या तो हमारा Electrician कोई भाई आया है हमारी तरह हम आपके घर में काम करने के लिए, सबसे पहले आपको क्या करना है, जब वो काम कर रहा है उस टाइम कोई किसी भी पॉइंट को आपको छेड़ना नहीं है। दूसरे कमरे में जाके स्विच सॉकेट आप जला सकते हो, कोई लाइट जला सकते हो, लेकिन उसमें मेन स्विच पे आपको उसने बंद कर रखा है तो मेन स्विच को छेड़ना नहीं है जब तक वो काम करके हट ना जाए और वो बोल दे कि चालू करे, उसी टाइम आप उसको ऑन कर सकते हो, नहीं तो नहीं करना है आपको। सबसे बड़ी, और आपको अपना खुद काम करना है क्योंकि आप Electrician नहीं हो, आपको नॉलेज पूरी नहीं है कि कहाँ पे करंट मारेगा। सबसे पहले आप जो हमारा घर का मेन स्विच होता है उसको ऑफ करें। उसके बाद मेरी वीडियो देखने के बाद मैं सारी तो नहीं बता सकता ना आपको, क्योंकि जो मेरे को नॉलेज है मैं हर चीज़ आपको क्लियर करके नहीं बता सकता। <clears throat> बेशक आपको इस टाइम बुरा लग रहा होगा कि आपकी जब बता ही नहीं सकते तो वीडियो क्यों बना रहे हो, लेकिन यह नहीं है, या मैं हकीकत बोलता हूँ। सारी चीज़ सारी चीज़ का ज्ञान आपको नहीं दे सकता, कुछ चीज़ें होती हैं वो नॉलेज अंदर रहती हैं, बता नहीं सकता मैं आपको, वो हमें पता है कि सब यही है कि मैं स्विच आप बंद कर लो, आप तरीके से काम करो। और सारी चीज़ें की मैं जितनी हमारे चैनल पे आओ सब्सक्राइब करो, सारी वीडियो देखो, आप हर एक वीडियो पूरी देखोगे तो सारी नॉलेज कहीं ना कहीं मैं कुछ ना कुछ बता देता हूँ। एक नया ये नहीं मैंने इस टॉपिक के वीडियो बना रखी है तो उसी टॉपिक पे मैं बीच में कुछ ना कुछ ऐसे पॉइंट बता देता हूँ आपको, जिससे कि आपको ए, हर बिजली के काम में सपोर्ट मिलती है काम करने में, कि नॉलेज मिलती है कि हमें यहाँ पे शौक लगेगा, यहाँ पे नहीं लगेगा, ये काम करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। हर तरीके कोई ना कोई पॉइंट हर वीडियो में एक अलग तरीके से आपको बता देता हूँ। <clears throat> तो सब यही है मेरा घर में। सबसे बड़े क्या अपने घरों में या एक चीज़ और करना है आपको, जितने भी स्विच बोर्ड हैं अपने सब हैं, तो एक इतना खर्चा करते हैं आप घर की फिटिंग करते हैं। नॉर्मल घर की बात अपने गांव देहात में क्या होता है ऐसे ही बंदा कर देता है, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए। अपने घरों में चाहे गांव का बंदा हो चाहे कहीं भी है, फिटिंग कराता है तो एक ग्राउंड अर्थिंग कम से कम एक तो करनी ही चाहिए, नहीं तो करने जोड़े से चाहिए। दो दो ग्राउंड अर्थिंग करें आप, दस फुट का गड्ढा करवाएं, उसमें कोयला, नमक और अपनी कॉपर पत्ती नहीं डाल सकते हो तो अपना या एल्यूमिनियम पत्ती ले आओ, या एल्यूमिनियम पाइप ले आओ, उसको लगा दो, ठीक है, जिससे कि आपकी अर्थिंग मिल जाए। अर्थिंग से क्या होता है, जो हमारे घरों में जितने भी प्रोडक्ट लगे, जैसे वॉशिंग मशीन है, फ्रिज है, कूलर है, जितने पॉइंट लगे, आपका कंप्यूटर है, बहुत से पॉइंट हैं जिसको आप ग्राउंड अर्थिंग उसे मिलेगी तो आपको करंट नहीं मारेगा। या तो कोई वायर फेस वाली या वायर आपको छूट गई है तो वो क्या होता है कि जब उसमें बॉडी में उसमें टच होगी तो शॉक होगा और एमसीबी आपकी ट्रिप हो जाएगी, और एमसीबी ट्रिप हो जाएगी तो लाइट कट हो जाएगी, आपको करंट नहीं लगेगा। और बाई चांस आपका हाथ टच भी हो गया ना फेस से और उसमें टच हो गया तो शॉक में आपको नहीं लगेगा, करंट खत्म हो जाएगा। बॉडी यानी करंट, बॉडी करंट देगी नहीं, ना कूलर की देगी, ना फ्रिज की देगी, ना कंप्यूटर की देगी, किसी चीज़ की बॉडी करंट नहीं, जबकि जब उसमें अर्थ आ रहा होगा तो, यानी ग्राउंड अर्थ, ठीक है। हम जो कि खंभों से हमारे अर्थ आता है वो कभी-कभी कट हो जाता है उसका, तो जो हमारे खंभों की अर्थ होती है वो कभी-कभी मिस हो जाती है, उसकी वजह से हमारे घरों में अर्थ नहीं लगता, अर्थ आता नहीं है और उसकी बॉडी में बाई चांस कोई फेस की वायर टच हो जाती है तो बॉडी उसकी करंट देने लगती है। तो हमेशा क्या करें, आप 10-15 फुट का गड्ढा खोद के या किसी बोगी से या किसी से अपने घरों में जो नलों वाले नल लगाते हैं उनसे खड्डा करवा के उसमें कोयला और नमक डाल के अर्थ कैसे करते हैं वो भी मैं आपको बता दूंगा, वीडियो उसकी भी डालूंगा। मैं एक दो दिन में वीडियो डालने वाला हूँ। अर्थ में जो केमिकल वाली अर्थिंग होती है वो किस तरह होती है उसकी वीडियो मैं डालने वाला हूँ, तो आप देख सकते हो। और मैं तो, तो आई होप दोस्तों आप लोगों को अब पता लग गया होगा कि हमारे जो शौक से कैसे बचने के लिए क्या-क्या पॉइंट ज़रूरी हैं। वो सारे पॉइंट मैंने आपको बता दिए हैं, किससे कब आपको करंट लगेगा कब नहीं लगेगा। तो यह वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें एंड शेयर करें, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। थैंक यू. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।